हेलो, गुड इवनिंग दोस्तों। आज हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं INS विक्रांत के बारे में। इंडियन नेवल ship विक्रांत है, उसके बारे में हम बेसिक फैक्ट है वो जानेंगे कि क्या-क्या हमारे लिए इम्पोर्टेंट है जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा सकता है। सबसे पहले हम न्यूज़ है वो देख लेते हैं और उसके बाद में हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों अभी रिसेंटली आप सभी ने द हिंदू बाकी न्यूज़पेपर में ऑनलाइन एक न्यूज़ देखी होगी काफ़ी चर्चित, वो ये है कि इंडिया ने अपना पहला इंडियन नेवल ship आईएनएस, उसका नाम है विक्रांत, ये इंडिया ने अपना पहला ship है वो लॉन्च करने की बात है वो कही है, उसी को लेकर न्यूज़ आई है। यानी अभी बेसिकली इसकी टेस्टिंग चल रही है। तो हम कुछ चीज़ समझते हैं कि Indian naval ship INS Vikrant है क्या, प्लस में ये Aircraft Carrier क्या चीज़ होती है, ये काफ़ी सारी दो तीन जो बेसिक फैक्ट हैं पहले वो देख लेते हैं। दोस्तों basically aircraft carrier, indigenous aircraft carrier, ये क्या है मैं बताता हूँ। इंडिजिनस का मतलब होगा स्वदेशी और Aircraft Carrier का मतलब होता है वो पानी में चलने वाला जहाज है जो बड़े-बड़े जो लड़ाकू जहाज हैं, फाइटर जेट हैं, उनको कैरी कर सकता है, उनको लैंड करवा सकता है, उनके लिए रनवे का भी काम करता है। यानी बेसिकली Aircraft Carrier एक बड़ा सा जहाज होता है समुद्र में जो उसकी आपके जो बाकी एयरक्राफ्ट होते हैं जैसे कि राफेल हो गया आपका, तेजस वगैरह है, इनको लैंडिंग भी करवा सकता है, इनको वहाँ से लॉन्च भी कर सकता है। इस तरीके का ये होता है जैसा कि आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है। ये दिख रहा है क्या, ये आपका Aircraft Carrier जिसे आप बोल सकते हो, ठीक है। इंडिजिनस Aircraft Carrier का मतलब भारत ने खुद का अपना बनाया है, यानी ये भारत के द्वारा बनाया गया Aircraft Carrier है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। दोस्तों खास Features की क्या है, एक एक चीज़ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस टाइप के जो वीडियोस हैं प्लस में इंटरनल सिक्योरिटी की जो क्लासेस हैं, ये दोस्तों आप अपने जो हमारा चैनल है Namaste Exam, इसके ऊपर देख सकते हो। Namaste Exam बेसिकली मैंने आप सभी के लिए एक चैनल बनाया है। इस चैनल के द्वारा दोस्तों मैं आपको काफ़ी सारे वीडियोस हैं इंटरेस्टिंग वो यहाँ पे प्रोवाइड करवाता हूँ। प्लस में दोस्तों इस चैनल के द्वारा आपको मैं मेंटोरशिप भी प्रोवाइड करवाता हूँ, यानी जो भी स्टडी रिलेटेड आपको गाइडेंस चाहिए होता है, कैसे स्टडी करनी है, किस तरीके से हमारी अप्रोच रहनी चाहिए, ये सारा मटेरियल मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाता हूँ। तो आप इसको फॉलो कर सकते हो, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हो। दूसरी खास चीज़ ये है दोस्तों, मैं डेली आप लोगों के लिए दिन में काफ़ी सारे करंट अफेयर के जो वीडियोज़ हैं, क्वेश्चन वगैरह हैं, ये मैं आपको इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी प्रोवाइड करवाता हूँ, तो वहाँ पर भी आप फॉलो कर सकते हो। Namaste Exam के नाम से आप मुझे ढूंढ सकते हो, ठीक है। यानी जब भी आप इंस्टाग्राम वगैरह पे जाओ तो वहाँ पर आप Namaste Exam के नाम से जब सर्च करोगे तो वहाँ पर आपको अपना डेस्टिनेशन मिल जाएगा, तो उस पर आप अपडेट कर सकते हो, तो आप जाके अभी ज्वाइन है वो कर सकते हो, ठीक है। तो बात यह है कि INS Vikrant के हमने आपको बताया कि ये भारत का पहला खुद का बनाया हुआ एक Aircraft Carrier, यानी पानी का में चलने वाला एक जहाज है जो कि हम सक्सेसफुली लॉन्च है वो कर रहे हैं।
देखो अभी इसे कंप्लीट बना तो लिया गया है, लेकिन दोस्तों इसको लॉन्च करने की बात है सरकार वो करी है 2023 में इसको लॉन्च करने की बात है वो चल रही है। तो इस तरीके से आपको देखो इमेज में दिख रहा है, इसमें काफ़ी सारे लड़ाकू विमान है वो यहाँ पर रहेंगे, हेलीकॉप्टर वगैरह, और ये indian ocean में बाकी हिस्से में हमें सिक्योरिटी वगैरह के लिए इसका यूज है वो किया जाएगा। तो न्यूज़ थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी। दोस्तों खास चीज़ ये है कि ये सारा का सारा इंडिया में बनाया गया है। अब प्रीलिम्स में देखो यहाँ पर कई तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। प्रीलिम्स में अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों प्रीलिम्स के क्वेश्चन ये बन सकते हैं कि INS विक्रांत है क्या, आपसे ये पूछ लिया जाएगा, ये कोई सबमरीन है, ये कोई Aircraft Carrier है क्या है, तो आपको ध्यान होना चाहिए। यानी इसका बेसिकली एयरक्राफ्ट को इधर से उधर मूव करने के लिए यूज है वो किया जाता है। जो हमारे हवाई जहाज़ वगैरह होते हैं मिलिट्री पर्पज़ के लिए, उनके लिए नहीं, मोटे तौर पर क्या है, नेवी और मिलिट्री वगैरह उन उसका यूज है वो करने वाली है, सिविलियंस के लिए नहीं बनाया गया। अब दोस्तों कुछ चीज़ें हैं, देखो एक दो बेसिक चीज़ें और हैं प्रीलिम्स लाइक जो मैं आपको बताता हूँ। इसमें कुछ बेसिक चीज़ें ये आपको याद रखनी है कि Aircraft Carrier क्या हमारे देश में इससे पहले नहीं था क्या? नहीं दोस्तों, इससे पहले भी हमारे देश में Aircraft Carrier में ऐसे जहाज़ थे जो कि हम यूज कर रहे थे। लेकिन खास चीज़ क्या है, हमने इस टाइप का जो पहला जहाज़ था वो 1961 में लिया था। कहाँ से? ब्रिटेन से। मैंने क्या कहा, हमने इस टाइप का जो पहला जहाज़ है दोस्तों वो 1961 में ब्रिटेन से लिया था। और ब्रिटेन के पास क्या है, वो एक तरीके से कबाड़ पड़ा था, पुराना था वहाँ का, और हमने उसको लिया, उसको रिनोवेट किया और फिर हमने उसका यूज़ किया और दोस्तों उसको हमने 2014 तक यूज़ किया था। अब एक कमाल की चीज़ ये है, दो जो हमने 1961 में ब्रिटेन से जो एयरक्राफ्ट लिया था ना, इस टाइप का जहाज Aircraft Carrier, उसका नाम भी INS विक्रांत ही था दोस्तों। ठीक है, अब कमाल की स्टोरी और बताता हूँ। उसका नाम भी एयरक्राफ्ट क्या नाम था, इंडियन नेवल ship विक्रांत ही था। Got it. लेकिन दोस्तों आपको पता है 1961 में हमने यूज़ किया, उससे पहले उसको ब्रिटेन यूज़ कर रहा था, तो धीरे धीरे वो कबाड़ हो गया और इसलिए जाके हमने उसको 2014 में क्या है, हमने उसको ख़त्म कर दिया कि भैया अब ये कचरा हो गया, हमारे कुछ काम का नहीं है। तो 2014 में हमने क्या किया, जो ब्रिटेन से हमने जहाज़ लिया था उसको हमने तोड़ के ख़त्म कर दिया। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में हमने एक जहाज़ और ले रखा था, वो ले रखा था, उसका नाम था दोस्तों, हम बात करते हैं यहाँ पर, जो कि हमने लिया था कहाँ से, रसिया से। यानी रसिया से भी हमने एक जहाज़ लिया था, उसको भी हम यूज है वो कर रहे थे। अब खास चीज़ क्या रखनी है कि जो हमने ब्रिटेन से जहाज़ लिया था उसको तो हमने ख़त्म कर दिया और फिर अब हमने क्या खुद का बनाया है, तो हमने उसका नाम भी INS विक्रांत ही रख दिया है। तो एग्जाम में आपको ऐसा मिल जाए कि भैया INS Vikrant है क्या, ये इंडिया का पहला था, तो जी हाँ, क्योंकि INS Vikrant हमने सबसे पहले कहाँ से है, ब्रिटेन से लिया था। लेकिन अभी हमने वापस जो हमारा खुद का बनाया है ना, उसका नाम भी INS Vikrant रखा है। ऐसा क्यों किया दोस्तों? ऐसा हमने इसलिए किया है ताकि वो उसी की याद में बनाया जा सके, समझ रहे हो? यानी वो जो जहाज खत्म हो गया था ना, उसी की यादों को ताज़ा करने के लिए हमने इसको बनाया। तो ध्यान रखना INS Vikrant है, उसको एक तरह से सम्मान देने के लिए हमने वापस इसका नए का नाम भी INS Vikrant ही रख दिया है। इस पे प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है, कहाँ पर बनाया गया था ये? ये दोस्तों कोची के अंदर, केरला के अंदर कोचिन एक पोर्ट वाला एरिया है, वहां पर दोस्तों इसको निर्माण है वो यहाँ पर किया गया था। अभी इसका टेस्टिंग चल रही है, यानी अभी इसको क्या है ओशन के अंदर इसकी टेस्टिंग कर रहे हैं कि इसमें कोई दिक्कत वगैरह तो नहीं है, प्रॉपर काम कर रहा है नहीं कर रहा है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। इसमें हमारे जो काफ़ी अत्याधुनिक जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के विमान है उनका हम यूज़ करके हमारे देश की सुरक्षा है, नेवल सिक्योरिटी है, इसको सिक्योर करने वाले हैं। तो ये INS विक्रांत के बारे में कुछ फैक्ट थे जो मैंने आपको यहाँ पर बताए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा है, तो आप वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए। फिलहाल इतना ही।